लोगों को एटलीस्ट ये पता लगा कि ये वेगस नर्व है और कैसे इंपॉर्टेंट है, हर पार्ट को टच करते हुए जा रही है। अब डॉक्टर साहब आते हैं जो मेन हमारे चैनल का मुद्दा है कि फिर इसको कैसे हम स्टिमुलेट और एक्टिवेट करके एक जो optimum health starting from your you know headache से शुरू किया था आपने, पूरा टू सेक्सुअल डिजीजेस सबसे लेकर सब चीज़ तक टच कर रहा था ये। तो ब्रीफली डॉक्टर साहब एक एक पार्ट को टच करते हुए अगर हम जाएं जल्दी से, सो that कि दर्शकों को एक्चुअल में उसको यूज़ कर सकें।
आप देखें, vagal vagal stimulation vagal stimulation is an area of research जिसमें ये कुछ कुछ डिवाइसेस, अब आज एक डिवाइस अवेलेबल भी है जो वेगस नर्व को स्टिमुलेट करता है, which is implanted here, subclavian area में इम्प्लांट हो जाता है, जो बार बार इंपल्स देता है वेगस नर्व को। I would not like to comment कि वो इफेक्टिव है नहीं इफेक्टिव है, that is I would not like to comment on that. लेकिन मेरा ये कहने का मतलब है कि वेगस नर्व को स्टिमुलेट करना इतना भी डिफिकल्ट नहीं है कि आपको कोई डिवाइस लगाना पड़े। सिंपल घर बैठे ही वेगस नर्व को कैसे स्टिमुलेट करेंगे मैं आपको शो करता हूं, मैं आपको दिखाता हूं। एक चीज मैं बताना भूल गया, all central nervous system disorders, all, मैं बहुत सेंसिटिवली ये बात बोल रहा हूं, I am very sensitive when I say this because my heart goes out to people of who have got neurological and psychiatric problems. This includes all kinds of Parkinsonism, all kinds of dementia, all kinds of depression, all kinds of... अगर वेगस नर्व को स्टिमुलेट करना सीख गए तो depression से लेके Schizophrenia तक the whole spectrum you can cure it yourself. आपको कहीं किसी डॉक्टर कोई दवा खाने की जरूरत नहीं पड़ेगी अगर आप ठीक से स्टिमुलेट कर पाए तो। क्यों? साइंस क्या है इसमें? इंसान को ना मालूम बहुत कम है लेकिन उछलता बहुत है कि हमें तो सब कुछ पता है, हमें कुछ नहीं पता है, ऐसा सोचना चाहिए। क्योंकि जितना आप डीप में जाएंगे ऐसा लगने लगता है कि हम तो कुछ भी नहीं, हम तो कुछ भी नहीं, ये कैसे चल रहा है मालूम नहीं, हम तो कुछ भी नहीं। We are just trying to interpret जो थोड़ी बहुत बेसिक समझ है उससे we are trying to interpret, हम तो कुछ भी नहीं। This is a divine body. Now dopamine, oxytocin, serotonin and endorphins, dose कहते हैं इसको, डोज हार्मोन्स। इंसान को बस इतना ही पता है। हाँ, मैं बहुत श्योर हूं कि मोर देन फोर ट्रिलियन होंगे, लेकिन इंसान को सिर्फ यही चार प, यही चार पता है जो good hormones of the of the brain है। You will be surprised, ये बनते गट में है।
तो ninety percent of the hormones are made in the gut and they are transported to the brain via the vagus nerve.
वाह
अगर आप वेगस नर्व को स्टिमुलेट कर लेते हैं तो depression से लेके Schizophrenia तक आप दूर कर सकते हैं।
जी
इसलिए जो आपका क्वेश्चन था बहुत इंपॉर्टेंट, इसलिए इसलिए मैं ये बैकग्राउंड दिया कि ये सभी लोग जिनको ये फायदा हो सके। हमारे आपसे बात करने का बेसिक मतलब ये है कि सभी लोग जो ये सुन रहे हैं वो अपने घर बैठे ही अपने आप को ठीक कर लें, ताकि उनको यहां वहां ये भटकने की जरूरत ना पड़े। And there is something called man hours of the country. जैसे आप अगर सिग्नल पे रुके हैं और बहुत लंबी लाइन में रुके हैं तो सिर्फ आपका लॉस नहीं है, देश भी लूज कर रहा है। कभी हमने सोचा नहीं इतने डिटेल में, अगर मैं वहां पर नहीं होता तो कहीं कुछ खर्च कर रहा होता, कम से कम उसका जो टी डी एस है, टैक्स एट सोर्स, चाहे वो डायरेक्ट टैक्सेस हो चाहे वो इनडायरेक्ट टैक्सेस हो, देश को जा रहा है ना। लेकिन मैं वहां पे खड़ा हूं, मैं कुछ नहीं कर रहा हूं, तो देश का भी लॉस है। ये जब तक बात नहीं समझ में आएगी तब तक यही है। तो आप जब भी if you are not well, ये सिर्फ आपका लॉस नहीं है, देश का भी लॉस है। You should be well. तो हमारा ये ये करने का मकसद ये है कि छोटे छोटे टिप्स से अगर लोग अपने घर पे ही बैठे ठीक हो पाए, इससे अच्छी बात क्या होगी। अगर उनको थोड़ा भी हम रिलीफ आपके माध्यम से पहुंचा पाए, इससे बड़ी बात क्या होगी।
बिल्कुल,
जबकि उन्होंने कुछ भी स्पेंड नहीं किया, just they have watched your channel, that's it. और हमारा मकसद भी यही होना चाहिए।
that is
Anyway, so coming back to your important question that you asked कि कैसे स्टिमुलेट करें, तो वेगस नर्व वहीं से स्टिमुलेट होगा जहां पर वो सुपरफिशियल है।
ji ji जी।
और ये इतना इंपॉर्टेंट नर्व है कि ये जरूर भगवान ने कोई गलती नहीं की होगी इसको सुपरफिशियल नहीं रखने के लिए, इसको डीप रखा हुआ है because इसकी डेप्थ है, इसके एक्शन में भी, इसके ये पोजीशन में भी, और इसके सारे इफेक्ट्स में भी डेप्थ है। तो ये सुपरफिशियल तो हो भी नहीं सकता है। लेकिन फॉर्चुनेट फॉर अस, एक दो तीन जगह वेगस नर्व सुपरफिशियल है जहां पर स्टिमुलेट किया जा सकता है उसको। एक तो ईयर लोब्यूल्स है एंड मैक्सिमम चीजें जो ईयर की हैं वहां पर बहुत सुपरफिशियल है वेगस नर्व। तो आप इस पे आ जाइए, अगर हाथी पागल होता है, अजीत एम आई ऑडिबल कि मेरा साउंड चला गया या मैं फ्रीज कर गया हूं?
नहीं डॉक्टर साहब परफेक्ट है, आप बोलते रहिए, बिल्कुल
अच्छा, तो हाथी अगर हाथी अगर पागल हो जाता है तो मालूम है क्या किया जाता है?
फर्स्ट क्लास सुनाई दे रहा है।
कई लोगों को नहीं पता होगा, ऊंट को बुलाया जाता है।
ऊंट is camel. तो कैमल क्या करता है? हाथी को पागलपन से वापस लाने के लिए क्या करता है? उसका कान खींचता है। Isn't that an indication कि उसका वेगस नर्व को स्टिमुलेट करता है?
वाह! I didn't know that doctor, मुझे नहीं पता था ये। अमेजिंग।
दूसरा, आप जो जनेऊ लगाते हैं, ये सनातन में आप आप किसी भी सनातन को, खैर वो कई चीजों में बांटा, मतलब ये ब्रिटिशर्स ने डिवाइड एंड रूल करने के लिए जो भी सनातनी है, जो भी सनातन को फॉलो करते हैं, सब में रूल है जनेऊ पहनने का। जनेऊ क्यों क्यों एक रस्सी आपने पहनना है यहां से लेके वहां तक? ये कुछ लोग तो कपड़ों के ऊपर भी पहन लेते हैं दिखाने के लिए, मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा, लेकिन वो इलेक्शन टाइम में कपड़ों के ऊपर वो, एनीवे, तो जनेऊ का क्या महत्व क्या है? जनेऊ आप जब भी कान पे लगाते हैं, what are you doing? You are stimulating the vagus nerve. और वेगस नर्व को जब आप स्टिमुलेट करेंगे, ना कोई यूरिन का प्रॉब्लम होगा, ना कोई कॉन्स्टिपेशन होगा। आप देखिए कितना कितना डाइवर्स नर्व है। अगर अगर आपका यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस है, यूरिन रुक रुक के आ रहा है, कॉन्स्टिपेशन है, यहां पर जलन है, आपको क्या करना है? वेगस नर्व को स्टिमुलेट करना है। वेगस नर्व को आप स्टिमुलेट करें, कॉन्स्टिपेशन भी चला जाएगा, एसिडिटी भी चला जाएगा, यूरिनरी प्रॉब्लम्स भी चले जाएंगे। What is the best way to stimulate it?
तो डॉक्टर साहब जी, जी डॉक्टर साहब।
आप कान को कान को यूं पकड़ के खींचे, या जो स्कूल में बदमाश बच्चे थे उनको क्लास के बाहर निकाल के दोनों कान ऐसे पकड़ के उठक बैठक कराया जाता था। यकीन करके चलिए, अगर आप यूं करके तीन मिनट तक उठक बैठक कर लेते हैं रोज, आप साइंटिफिकली, मैं कोई जिम इंस्ट्रक्टर से से ये बात पूछना चाहूंगा, साइंटिफिकली अगर ये पकड़ के उठक बैठक तीन मिनट तक कर लिया जाए, मुझे एक मसल बॉडी का दिखा दीजिए जो आप स्टिमुलेट नहीं करते, दिखाइए, you show me.
Very well said doctor साहब।
वो कोई भी मसल हो वो आप स्टिमुलेट करते हैं, और सबसे बड़ी बात, आप वेगस नर्व को स्टिमुलेट करते हैं।
डॉक्टर साहब मैं इस पे थोड़ा-सा इंटरव्यू जी, ये बिल्कुल अभी ये इसके बारे में भी मैंने पढ़ा था, ये ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में इस पे रिसर्च हुआ था और इसमें बाकायदा जो आप बार बार कहते हैं ना बिना साइंटिफिक एविडेंस के आप नहीं बोलते, तो उसमें ये आया था कि जो ये कान ऐसे मुर्गा बनाने का हमारे इंडियन स्कूलिंग सिस्टम में प्रथा रही है, तो उससे एक्चुअली बच्चे स्मार्ट होते हैं, इंटेलिजेंट बनते हैं।
आपने, हाँ
और इसका जो मैंने अब फर्दर डीप रिसर्च किया तो ये ऐसा प्रावधान हमारे जो गुरुकुल सिस्टम था स्कूलों में पुराने ज़माने में, उस टाइम से था, क्योंकि उस टाइम के ऋषि मुनियों को पता था कि इसको खींचने से ये वेगस जो आप बता रहे हैं स्टिमुलेशन होता है वेगस नर्व का।
So excellent. और ये डॉक्टर साहब सॉरी, मेरे को बस ये बीच में आपको बताना था कि ये ऐसा सिस्टम बिल्कुल साइंटिफिक एविडेंस पे आप बोल रहे हैं।
हम्म दूसरा ये था, दूसरा तरीका जो वेगस नर्व को स्टिमुलेट करने का है, ताली बजाना। जो हम लोग मंदिर में जाके पूजा पाठ करते हैं, ताली बजाते हैं, या हाथ जोड़ के ये नमस्ते करना और दोनों पे फोर्स लगाना। आपको जितना ताकत है दोनों को एक दूसरे से अपोज करिए, आप इमीडिएटली शिफ्ट हो जाएंगे फ्रॉम सिंपैथेटिक टू पैरासिम्पैथेटिक। अगर आपको शिफ्ट करना है, अगर आप बहुत एजिटेटेड हैं या बहुत ये हैं, आप देखिए इस इस प्रणाम का, नमस्कार का कितना सिग्निफिकेंस है, कितना सिग्निफिकेंस है। मतलब मैं कम बोलूं तो आप ज्यादा समझें, क्योंकि कई बातें बोली नहीं जाती हैं, कई बातें ये लगे है कि नहीं इंडियन होने का बहुत गर्व कर रहे हैं, अगर ये फॉरेन में लोग देख रहे हैं तो नहीं, मैं ये नहीं, मैं बहुत मॉडेस्टली ये बोलना चाहूंगा कि जो भी इटर्नल तरीके हैं जीने के, बहुत सी बातें आपको सनातन से सीखने को मिलेंगी। आप देखिए दो हज़ार सोलह से ये सिलसिला शुरू हुआ है नोबेल प्राइज का, आप गौर से देखिए दो हज़ार इक्कीस तक जितने भी नोबेल प्राइजेस मेडिसिन में मिले हैं, इसका लिंक सनातन से है। मैं उसमें डिटेल में नहीं जाना चाहूंगा, लेकिन we should be proud of our heritage like that, we should be proud of it.
जी बिल्कुल डॉक्टर साहब, थोड़ा सा जी
गर्व से यह बोलना चाहिए कि हम भारतीय हैं।
थोड़ा सा इसमें मैं अपना यही ऐड करूंगा डॉक्टर साहब कि हम भारतीय हैं और सनातनी, तो इसमें हमें गर्व गर्व से हमें बोलना चाहिए और गर्व है हमें। इसमें दूसरों को हम नीचा दिखाने की कोशिश तो नहीं कर रहे हैं, हम सिर्फ ये बोल रहे हैं कि हमारी पद्धति, हमारी परंपरा रही है, है ना।
नहीं नहीं,
हम हम उस चीज से why shouldn't we feel proud about it. हमें इतना शर्म क्यों आती है कि हमें बताते हुए कि ये जो जनेऊ सिस्टम है, अब कुछ लोग, हाँ वो मैं भी नहीं कहना चाहूंगा कि कुछ लोग ऊपर पहन लेते हैं, डिफरेंट थिंग, लेकिन वो तो पुरानी परंपरा रही डॉक्टर साहब। और एक क्वेश्चन है डॉक्टर साहब आपके लिए, पल्लवी विश्वाल जी का, वो पूछ रहे कि कितनी देर के लिए स्टिमुलेट करना है और दिन में कितनी बार करना है। I am asking this in context of asthma asthma.
Asthma के लिए सबसे पहले तो asthma क्यूरेबल है, प्लीज ये इनक्यूरेबल सोच के ना चलें, क्योंकि जो जो it's an auto immune disease and any auto immune disease is a curable disease, please, it's a curable disease, fully cured हो जाएगा ये।
Ji
एनीवे, तो कोई भी ब्रीदिंग के लिए अगर <clears throat> कोई ब्रीदिंग ये डिफिकल्टी है तो ब्रेथ रेट को कम करना है, बैठ के लंबा सांस लेना है, लंबा सांस छोड़ना है, या लेट के राइट साइड में लेटना चाहिए। राइट साइड में लेट के अगर एक नाक से सांस लें, दूसरे से छोड़ें, फिर दूसरे से लें, पहले से छोड़ें, नाड़ी शुद्धि कहते हैं उसको, वो अगर वो अगर करेंगे the vibration, क्योंकि यहां से वेगस नर्व डीपली जाता है, डीप से जब आपको छींक आती है, वो छींक एलर्जिक राइनाइटिस क्या है, वेगल नर्व का डिस्टिमुलेशन है जिससे एलर्जिक राइनाइटिस आता है। एनीवे, बार बार आप ये छींकते हैं तो वेगस नर्व को आप स्टिमुलेट करते हैं जब आप नाड़ी शुद्धि करते हैं या नोज ब्रीदिंग करते हैं, तो वेगस नर्व को उस समय बहुत खांसी आती है और चेस्ट कंजेशन जो है ना रिलीव होता है। तो कई चीजें, you know, you get cough, either take it back और थ्रो it off, मतलब जैसे भी, लेकिन निकालना चाहिए। और खांसने में परहेज नहीं करना चाहिए, क्योंकि लोग ये सोचते हैं कि नहीं खांसेंगे तो लोग सोचेंगे कि नहीं मैं तो इल मैनर्ड हूं। No no, when it comes to health and our body, one should never feel that it is ill or well mannered. Yes, आपको अगर लगता है कि वो आवाज वहां पे ठीक नहीं है तो थोड़ा दूर हो जाइए या वॉशरूम चले जाइए, but take it out and वो उस समय उसको दबाना नहीं चाहिए, ये मेरा कहने का मतलब है। और asthma के लिए अगर डीप ब्रीदिंग ये किया जाए, पांच मिनट तक किया जाए तो बहुत रिलीफ मिल सकता है।
जी, thank you doctor साहब। तो बेसिकली जो वेगस नर्व को स्टिमुलेट करने के लिए आपने पहला बताया डॉक्टर साहब, ये कान को, ये ईयर लोब्स को फर्स्ट ये हो गया डॉक्टर साहब। और सेकंड पे आए कि सेकंड ब्रीदिंग, तो नाड़ी शुद्धि की,
ब्रीदिंग, नाड़ी शुद्धि, and third is this,
third is press करके जोर जोर से।
जोर से आपस में प्रेस करते रहे, और चौथा ताली बजाना। वो लोग कह, लोग कहते हैं, एक मेरे दोस्त थे, दोस्त मतलब he is a very senior person, लेकिन अब नहीं रहे, डॉक्टर अग्रवाल, कोविड के भेंट चढ़ गए वो। तो डॉक्टर अग्रवाल वो अस्सी टाइम्स क्लैपिंग का वो एक वो निकाले थे कि आप रोज सुबह ये कर लें। ये सब में वो मैं थोड़ा गौर से देखा था, वो सब में वेगल नर्व स्टिमुलेशन ही था।
जी।
तो आप आ, आप अगर कोई मंदिर में जाके कूद कूद के आप अगर प्रेयर बोल रहे हैं, जो हम लोग करते थे, हम किया करते थे कि हम जंप करके ताली बजा के वो आ, आ, कोई ना कोई भजन गाते थे, उसमें आप वेगस नर्व को ही स्टिमुलेट करते हैं और वो आपका वेल बीइंग के लिए।
जी
आप आपने देखा होगा कई लोग आज भी वो ये छू के ना, मतलब ये प्रणाम करके ऐसे कान को पकड़ते हैं। आपने आपने देखा होगा कई, उनको उनको भी पता नहीं है कि वो क्यों करते हैं, उन्होंने अपने पूर्वजों से सीखा होगा ये vagal nerve vagus nerve stimulate करने का के तरीके।
जी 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 जी
एसिडिटी में the first thing that comes is pain.
आप सी क्रोनिक पेन, किसी को सरदर्द है, मैं बहुत श्योर हूं कि अगर चालीस बार वो लंबा सांस लेगा, लंबा सांस छोड़ेगा without non interrupted forty times,
Right. Right.
उसका सरदर्द चला जाएगा। अस्सी परसेंट ऑफ the times. जो बीस परसेंट रह गया वो अपने गॉल ब्लैडर एरिया में अगर प्रेस कर लेगा,
जी।
क्योंकि you are stimulating the phrenic nerve and the vagus nerve.
ji.
See, you the idea is to stimulate the vagus nerve कि मैं एक प्रॉब्लम में हूं, मुझे इस प्रॉब्लम से बाहर निकालो।
जी।
वेगस नर्व स्टिमुलेट होगा तो सभी प्रॉब्लम से आप बाहर निकल जाएंगे। जीवनदायी है, इसीलिए वो नदियों की तरह है, ये जीवनदायी है। तो वेगस नर्व को आप स्टिमुलेट करते हैं by pressing on the gall bladder area. Phrenic nerve stimulate होगा which is connected to the vagus nerve, which stimulates the vagus nerve, and then your body becomes alkaline, rest and digest में चली जाती है body. So your pain goes. So, so what happened? Acid accumulation started.